हेलो नमस्कार दोस्तो आपका स्वागता आपके अपने यूटूब चैनल तेज हरियाना दक्षित्वर दोस्तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कलाश परवत के कुछ रहस्यों के बारे में तो चलिए दोस्तो शुरू करते इस वीडियो को बगवान संकर की निवा स्थान के पास स्थीता कलाश मानसरूवर यह अद्बुत स्थान रहस्यों से भरा पड़ा है शीप पराण, संकत पराण, मितस्या पराण, इन सभी में कलाश खंड़ नाम से अलग ही अधाई है जहां की महिमा को गुणगान किया गया है प्राणिक मानेताओं के अंसर इसी के पास खुबेर की नगरी है यही से माविश्णू के करकमनों से निकल कर गंगा कैलाश परवत की चोटी पर गिरती है जहां पर प्रभुशिव उन्हें अपनी जटाओं में भर धर्ती में निर्मलधारे की रूम में प्रवाइद करते है ऐसा कहा जाता है कि कैलाश परवत के उपर स्वर्ग और नीची मिर्त लोग है चलो जानते हैं इसके 11 रहसों के बारे में कैलाश परवत परचड़ना निशिद है प्रंतु 11 सदी में एक तिब तिब बोध योगी मिला रेपा ने इस पचड़ाई की थी रश्य के विज्यानिकों की यह रिपोर्ट यू एन स्पेशियर मैगजिन के 2004 के जनवरी अंक में प्रकाशित हुई थी हलांकि मिला रेपा ने इस बारे में कभी कुछ नहीं खा इसलिए यह भी एक रहस चाहिए है यहां दो स्रोवर मुक्के हैं पहला मांस्रोवर जो दुनिया की सुद्ध पानगी उच्टम जीलों में से एक है और जिसका अकार सूरिय के समान है दूसरा रक्षस नामक जील जो दुनिया की खारे पानगी उच्टम जीलों में से एक है और जिसका अकार चंदर के समान है यह दोनों जीले सोर और चंदर बल को प्रदर्शित करती है जिसका सबंद सकरातमक और नकरातमक उर्जा से है यह अभी तक रहसे ही है कि यह जीले प्रक्रितिक तोर पर निर्मित हुई या कि ऐसा इने बनाए गया धर्ती के एक और उत्री दुरू है तो दूसरी और दख्षनी दुरू दोनों के बीचों बीच स्तीत है हिमाल्या और हिमाल्या का केंदर है कलास परवत विज्यानिकों के उंसार यह धर्ती का किंदर है कलास परवत दुनिये के चार मुख्य धर्मों हिंदू, जैन, भोध और सिक धर्म का किंदर है हिमाल्या वासियों का कहना है कि हिमाल्या पर यती मानव रहता है कोई इसे बुरा भालू कहता है कोई जंगली मानव, तो कोई हिम मानव, यह धारना पर चलित है, कि यह लोगों को मार कर खा जाता है, कुछ विज्यानिक तो इसे निडर थल मानव मानते हैं, विश्यो भर में करीब 3 से ज़्यादा विज्यानिकों ने दावा किया है, कि हिमाले के बरफीले इलाकों में हिम मा केलास परवत की चार दिशाओं से चार नदियों का उद्गम होता है ब्रह्म पुत्तर सिद्धू सत्लुज वेकरनाली इन नदियों से ही गंगा सरसवती सहित चेन की अन्य नदियों भी निकलती हैं केलास की चारों दिशाओं में वीबिन जनवर के मुख है जिसमें से नदिय कमाई ही रह सकती हैं कलास परवत और उसके आसपास के वातावरन पर अध्यान कर चुके रश्य के विज्यानिकों ने जब तिब्बत के मंदिरों में धर्म गुरूँ से मुलाकात की तो उन्होंने बताए कि कलास परवत के चारों और एक अलोकिक शक्ति का परवा है जिसमे के तपस्वी आज भी अध्यात्मिक गुरूओं के साथ टेलीपैतिक संपर्क करते हैं दुनिया का सबसे दुरलम मरीग है कस्तूरी मरीग यह ही रन उत्तर पाकिस्तान उत्तर भारत चीन तिब्बत साइबेरिया मंगोलिया में ही पाय जाता है इस मरीग की कस्तूरी बहुत उत्तपादों में से एक है जदी आप केलास परवत या मान सुरोवर जील के शेत्तर में जाएंगे तो आपको निरंतर एक आवाज सुनाई देगी जैसे कि कहीं आसपास में ऐरोपलेन उड़ रहा हो लेकिन ध्यान से सुनने पर यह आवाज डमरू या ओम की धवनी जैसी ह विज्यानी कहते हैं कि हो सकता है कि यह आवाज भर पिंगलिन की हो यह भी हो सकता है कि प्रकाश और धवनी के बीच इस तरह के समागम होता है कि यहां से ओम की धवनी सुनाई देती है यह एक ऐसा भी केंदर है जिसे एक्सिस मूंडी कहा जाता है एक्सिस मूंडी अदार्त दुन्ये की नाभी या अकाशिय दुरू और बंगोलिक दुरू का केंदर यह अकाश और प्रित्वी के बीच सबंद का एक बिंदू है जहां दस दिशाएं मिल जाती है इस रशिय के विज्यानिकों के अनुसार एक्सिस मूंडी वैस्तान है जहां अलोकिक शक्ति का प्रवा होता है और आप उन शक्तियों के साथ संपर्क कर सकते हैं केलाश परवत एक विशाल काय पिरामीड है जो सो छोटे पिरामीडों का केंदर है केलाश परवत की सरंचना कमपास के चार दिक बिंदूओं के समान है और एकांत स्थान पस्तित है जहां कोई भी बड़ा परवत नहीं है दावा किया जाता है कि कई बर केलाश परवत पर साथ तरह की लाइटे आसमान में चमकती हुई देखी गई है नासा के विज्यानिकों का ऐसा मानना है कि हो सकता है कि ऐसा यहां की चुमकिये बल के कान होता हो यहां का चुमकिये बल आसमान से मिलकर कई बार इस तरह की चीजों का निर्मान कर सकता है दोस्तो आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर जिरूर करें और आगे भी इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए हमारी यूटूब चैनल तेज हरियाना दक्सित को सब्सक्राइब करें